असलालेकुम एवरिवन आज मैं आप लोग के साथ मेरी फुपो की स्पेशल रेसिपी केरेमल एक पुडिंग की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर के रही हूँ जो हम बाजार में पुडिंग खाते हैं इससे भी अच्छी हम हमारे घर पर बना सकते हैं तो रेसिपी जाने के मैं च्छा तोड़के उनके तुकडों के बाउल में ले लोगि उसके बाद मैं इसके अंदर एक ग्लास दूद दाल रही हूँ अच्छा यह अपला दूद नहीं है सबस् alta dim fight li देना है और इसको मैं 10-15 मिनिट के लिए साइड में चोड़ दूगी ताकि जो हमारे ब्रेद्स हो वो सॉफ्ट हो जाए अब मैंने एक लिटर दूद ले लिया एक भरतर में अब इसके अंदर मैं एक कप के करीब शक्र यूज करें अगर स्पून्स में बता हूँ तो आठ से नौ स्पून्स ते अब शक्र आपका मीठा जितना आप खाते हो हिसाब से यूज करिएगा और इसके अंदर मैं यह कैरमल पुडिंग मिक्सचर है वो यूज कर रहे हूँ इससे थोड़ा थोड़ा दाल कर मैं इसको पहले मिक्स कर लोगी एक दिम से सारा नहीं दालना है हम मैं दालना है ताकि इसमें लम्जना बने यह यूज करने से इसका टेस्ट और कलर बात अच्छा आजाता है तो आप यह दालिएगा इसमें अच्छा मैं आपका अभी दूद की क्वांटिटी बता रही हूं मैंनी पुडिंग मिनाने के लिए टोटल एक लिटर दूद बॉल कर रहे हीूं जो मैंने ग्लास में भी दूद आधा व्रेट को सोक करने के लिए उससब मिलाकर टोटल मैंने दूद यूज किया तो इसमें एक लिटर दूद यूज होता है तो अब इसको लो फ्लेम पर अच्छा से बॉल होने दे रही हो अर कंटिनुसली को स्टिर कर अच्छा उस बरतन में मुझे सा लग रहा था कि दूद मेरा गिर जाएगा तो मैंने इसको शिफ्र कर लिया बड़े बरतन में तो अब इसको लो फ्लेम पर ऐसे ही बॉल आने तक का इसको मैं उबाल रही हूँ अब जो हमारा मिक्सर मैंने रखा था अंडा दूद और मिल्क वाला उसको मैं ने रख ग्राइंड जाओर में रखे यह जो भी दो हमारा दोटन में पाड़ें विल इसको टुले डिया जोडो तो पुडिंग को स्टीम करनी के लिए आपने देखा है मैंने करें थोड़ी सी पानी रखकर उसके उपर बर्दन रखा है तो आपको इसी तरीके से अब मैंने सारी पुडिंग वाला मिक्सचर इस बर्दन में दाल दिया है और फिर इसको मैं धखकर लो फ्लेम पे 20 तु 25 मिनिट के लिए अच्छे से को को कोने दूगी देखे पच्छिस मिनट के बाद इको इस तरीके से दिख रही थी तो मैं इसको भी हटा कर डिरेकली मैं कि उपर रख दूगी और वापस से हमको 20 तु 25 मिनिट के डिरेकली इसको गैस पर कुक करना है हमारी बडिग में जब इस तरीके से बॉल आने लगे तो यह अल्मूस्ट कुक हो गई है तो मैं इसको पास्मेट के लिए और पकाऊगी और इसके बाद फिर फ्लेम को आफ कर यह देखिए एकदम सेटल हो गई थी मैं आपको हाथ लगा कर दिखा रही हूँ अब मैं इसको रेफ्रिजरेट कर दूगी मैंने इसको ओवर नाइट रखा था आप इसको दो-तिन घंडे के लिए भी रख सकते हो डिरेकली डीमोल्ड मत करना वरना यह तूट जाएगा दे पुड़िंग को इस तरीके से बहार निकालोगी और एक प्लेट पे हमको इसको फिलिप कर देना तो आप देख सकते जो शुगर हमने गरम किया था उसके उपर कितना अच्छा सा कलर आ गया है और यह मेरे पास रेडिमेट केरमल था जो हमने पाकेट यूज किया था उसी मे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अलाहाफिस